हमें मर्डर करना चाहती थी। ये तो गनीमत है कि हम लोग का जान बच गया है। मंत्री है और ये एक एक चीज का हिसाब लिया जाएगा। मैं आज शपथ लेता हूँ, कसम खाता हूँ, संकल्प लेता हूँ, आप लिख के लिख लीजिए, लिख के ले लीजिए, एफिडेविट करा लीजिए हमसे कि आप लोग के जीते हुए मिनिमम 80 परसेंट एमएलए इस बार कोई जीतने वाले नहीं है। ये सरकार जो खुद को कहती है कि हम 1932 का बात करते हैं, खतियान का बात करते हैं, आदिवासी मूलवासी का यहाँ जल जंगल जमीन का बात करते हैं, रिजर्वेशन का बात करते हैं, मैं आज ऑन कैमरा दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये सब एक माया जाल है इसका, ये सब इसका सारे प्रयास ऊपरी प्रयास है और ये सब एक ड्रामा है, एक दिखावा है, एक एक मात्र एक सारे दिखावा है। इसका जो अंतरात्मा मन है, ये झारखंड को दलाली करके पूरा खनिज संपदा, सरकारी संपत्ति, सरकारी नौकरी को बेचने वाला लोग है। क्योंकि पूरे छात्र आज सड़क पे है चार महीनों से और एक अक्षर नहीं बदला है इनका। मैं देखिए बता दे रहा हूं, भारत का पूरा चारों दिशाओं का चौबीसों जिला का, चाहे हम जम्मू कश्मीर से बात करें से लेकर तमिलनाडु तक का, चाहे हम गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक का बात करें, और इसके बीच का भारत का चारों दिशाओं से घिरी हुई तमाम राज्यों का बात करें, आप विज्ञापन निकाल के देख लीजिए, थर्ड और फोर्थ ग्रेड का नौकरी में वहां के स्थानीय निवासी का जिक्र किया गया है। जो हमारा झारखंड से एक विज्ञापन निकाला हुआ है, जिसका मैं आप लोग के बीच ये लेके आया हूँ, जूम करके दिखा सकते हैं। यह पीजीटी का विज्ञापन है जिसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है नियुक्ति में भारत का नागरिक। यहाँ पे कहीं भी झारखंड का स्थानीय निवासी का जिक्र नहीं किया गया है। और मुख्यमंत्री बड़े बड़े ड्रामा करते हैं, मायाजाल खेलते हैं, खतियान का, आदिवासी मूलवासी का, यहाँ रिजर्वेशन का, और ये सारा ऊपरी दिखावा करते हैं और यहाँ एक अक्षर नहीं बदल पा रहे हैं। और उल्टा जो जायज मांग कर रहे हैं उस पर लाठी चार्ज कर रहे हैं, उस पर जो है कि माथा फोड़ रहे हैं, उस पर खून बहा रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं इस सरकार से, ये लाठी गोली का सरकार से, कि परमिशन के साथ जायज मांग मांगने वालों पर लाठी चार्ज करना, खून बहाना कहां तक जायज है? मुख्यमंत्री महोदय खुद को कहते हैं आंदोलनकारी का बेटा है, और शिबू सोरेन जी कहते हैं झारखंड झारखंडियों के लिए है। अरे जो बाप का नहीं हुआ वो किसका होगा? ये किसी का नहीं हो सकता है। और ये मैं लाठी गोली की सरकार को स्पष्ट रूप से कह देना चाहता हूँ कि ये जो लॉ एंड ऑर्डर का बात करती है जो पुलिस, जो पुलिस यहाँ के विधि व्यवस्था, कानून व्यवस्था को अच्छा से सुचारू ढंग से चलाने की बात करती है जो पुलिस, वह पुलिस यहाँ मैं दावे के साथ ऑन कैमरा कर सकता हूं कि जो रवैया अपनाया गया निहत्थे छात्रों पर, अब दिखा दीजिए फुटेज, पचास हजार छात्र चाहते तो बैरिकेडिंग को उठा के घर ले जा सकते थे, मुख्यमंत्री के घर तक कुछ कर सकते थे, लेकिन हम लोग ने तमाम छात्रों को निर्देश दिया था कि हम लोग कानून को मानते हैं, संविधान को मानते हैं, हम लोग शांतिपूर्ण तरीके से अपना बात को अपना संवैधानिक तरीके से रखेंगे। और तमाम छात्रों ने धैर्यता का परिचय दिया, तमाम छात्रों ने शांतिपूर्ण तरीके से मांग किया, लेकिन बदले पे लाठी गोली डंडा से नवाजा गया। तो मैं आज पूरे राज्य के जनता के समक्ष शपथ लेता हूं, ऑन कैमरा कसम खाता हूं कि छात्र जो सरकार का जो साजिश है, षड्यंत्र है, यहाँ की सरकारी नौकरी को बेचना साठ चालीस नियोजन नीति के तहत और यहाँ के सरकारी संपत्ति को बेचना जो चाहती है, मैं आज शपथ लेता हूँ, कसम खाता हूँ, संकल्प लेता हूँ कि इसको हम लोग जो है कि मंशा से पूरा होने नहीं देंगे। और अगर बार बार लाठी गोली चलाएगी सरकार तो हम वादा करते हैं कि 2024 से ये सरकार से हम लोग लाठी छीनने का काम करेंगे और ये लाठी छीनेंगे ये सरकार से। और याद रखिए hemant soren की सरकार आपको फिर एक बार चुनेंगे छीनेंगे तो दोबारा आपको लाठी मिलने वाला नहीं है। और मैं कांग्रेस और jmm के समेत पक्ष विपक्ष तमाम, खास करके jmm और कांग्रेस को मैं कह देना चाहता हूं, आप लिख के लिख लीजिए, लिख के ले लीजिए, एफिडेविट करा लीजिए हमसे कि आप लोग के जीते हुए मिनिमम 80% एमएलए इस बार कोई जीतने वाले नहीं है। इतना बड़ा आंदोलन हो गया है, जन आंदोलन। अरे भाई, कोई एक घंटा दो घंटा कोई सड़क पे जो है कि कुछ आंदोलन नहीं हुआ, पेपर में और अखबार में और सोशल मीडिया में वायरल हो गया। बहत्तर घंटा, बहत्तर घंटा, बहत्तर घंटा बहुत बड़ी घंटा होता है। ये भारत का इतिहास में अभी तक ऐसा छात्र आंदोलन कहीं नहीं हुआ है। इसलिए हम दावे के साथ कह सकते हैं वही हश्र होगा hemant soren जी का जो हश्र बीजेपी का हुआ है। और ये लोग पक्ष विपक्ष का नाटक न खेलता रहे, क्योंकि तेईस साल का झारखंड का इतिहास में ना झारखंड हित में पॉलिसी, ना पक्ष दिया है, ना विपक्ष दिया है। इसलिए हम लोग इनसे लाठी और सत्ता छीन के हम लोग विपक्ष को भी देने का काम नहीं करेंगे, हम लोग सत्ता उसको देंगे। और छात्र जो होता है, सुन लीजिए, कल का भविष्य है छात्र, छात्र शक्ति राष्ट्र शक्ति है। और ये तमाम छात्र जो है कि आने वाले दिनों पे ये तय करेंगे कि यहाँ पॉलिसी क्या होगा। ये छात्र कल के अधिकारी हैं, पदाधिकारी हैं, डीजीपी है, एसपी है, एसएसपी है, सेक्रेटरी है, मंत्री है, तमाम चीज है आज के छात्र कल के। और ये एक एक चीज का हिसाब लिया जाएगा। और जो भी लाठी डंडा चलाए हैं, जो भी जो आज खून बहाने का काम किए हैं, माथा फोड़ने का काम किए हैं, ये सरकार हमें हत्या करना चाहती है, हाँ, चाहती थी, हमें मर्डर करना चाहती थी। ये तो गनीमत है कि हम लोग का जान बच गया है, लेकिन इन लोग का मंशा हमारा हत्या करने का था। तभी तो ये पुलिस को ट्रेनिंग दिया जाता है कि कैसे कंट्रोल करना है, कहाँ मारना है, कहीं भी। अरे आतंकवादी और नक्सली को खून नहीं बहाया जाता है, नहीं माथा फोड़ा जाता है। और हमारे छात्रों पर माथा फोड़ा गया है, खून बहाया गया है, इसका जांच होना चाहिए। और जो भी प्रशासन पुलिस का वर्दी पहन के गुंडागर्दी करने का काम किया है, उस पर जो है कि जांच करके उसको सस्पेंड करना चाहिए, उसको कानूनी कार्रवाई करना होगा, अन्यथा हम लोग का आंदोलन तेज होगा।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।